Hello guys, welcome to cooking blog. तो ये कौन सा साग है दोस्तों? आप क्या इस साग की रेसिपी बनाए हैं कभी? आज इस साग से हम ऐसी स्पेशल रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि आप इसे एक बार बनाकर खाएंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे। तो ये है पोई साग, हमारे यहाँ इसे पोई साग बोलते हैं। और इसे देखिए, इसके पत्ते अलग करके हम इसे बारीक काट लिए हैं और अच्छे से धो लिए हैं। अब इसे हम एक बाउल में लेंगे और इसे हम इसमें सारा जो भी हम पत्ता काटे हैं, मतलब साग काटे ले लेंगे। अब इसमें बारीक कटा हुआ एक प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक जो भी है आप बेसिक मसाले इसमें डाल सकते हैं। लहसुन ज़रूर डालिएगा और प्याज। और इसमें साथ ही हम थोड़ा सा बेसन डालेंगे, अभी आधा कप के लगभग डाले हैं बेसन। इसके बाद इसे अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। कुछ मसाले सूखे डाल देते हैं, तो हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, आधा चम्मच यहाँ पर सब्जी मसाला डालेंगे और साथ ही यहाँ पर थोड़ा सा हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और इसे पहले हम साग में अच्छे से बेसन को मिक्स करेंगे, नमक अभी नहीं डालेंगे, पहले इसे मिक्स कर लेते हैं हल्का। इसके बाद नमक डालेंगे। नमक पहले डालेंगे तो साग पानी छोड़ता है, तो इसलिए पहले हम बेसन को मिक्स कर लिए हैं। इसके बाद स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छे से पूरा मिक्स करना है, हाथों से ही इसे मिक्स करना होगा दोस्तों। अगर आप चम्मच वगैरह से मिक्स करेंगे तो अच्छे से मिक्स नहीं होगा, इसलिए हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इस तरह पकौड़ी के जैसा हमें इसका बैट, बैटर चाहिए। तो देखिए ये तैयार हो गया है। अब हम इसे बनाकर रख लेते हैं एक प्लेट में, जिस साइज का हमें पकौड़ी चाहिए। इसे आप कोफ्ता भी बोल सकते हैं। तो इधर तेल भी हमारा गर्म हो गया है। तो साग का कोफ्ता आज हम बना रहे हैं। इसे हम तेल में फ्राई कर लेंगे। जिस तरह से पकौड़ी तलते हैं ना, इस साग की पकौड़ी भी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो उसी तरह से हम इसके पकौड़ी जैसे बनाकर फ्राई कर लेंगे। इसे उलटते पलटते अच्छे से फ्राई करना है। इस साग की सब्जी ना दोस्तों बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसे हम मतलब कि आप एक और बनाइएगा, ये अभी बरसात के दिनों में ही मिलती है। ऐसे तो हमेशा मिलती है, लेकिन बरसात के दिनों में ये ज़्यादा मार्केट में आपको नज़र आएगी। तो देखिए ये हमारा पकौड़ा हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे। इसी तरह से जितना भी बैटर हमारा था सारे के हम पकौड़े तल लेंगे। ज़्यादा तेल भी इसमें नहीं खींचता है, मतलब कोई पकौड़ा अगर आप तलिए तो उसमें तेल ज़्यादा सोखता है, ये तेल भी नहीं सोखता है ज़्यादा। देखिए इस तरह से पकौड़ा तैयार हो गया। अब इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो दो बड़े चम्मच यहाँ पर हम पीला वाला सरसों लेंगे, कुछ हरी मिर्च डालेंगे, लहसुन डालेंगे, बीस से पच्चीस कली लहसुन डालेंगे, टमाटर डालेंगे दो, और इसमें हम इस सभी को हम बारीक पेस्ट बना लेंगे। इधर तेल भी हमारा गर्म है तो इसमें जीरा डाल देंगे फ़ौरन, और थोड़ा सा हींग भी डालेंगे दोस्तों। सरसों वाली सब्जी है तो हींग भी डालना ज़रूरी है। इसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हम अच्छे से पका लेंगे। अच्छे से पका लेना है प्याज को। देखिए प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा आधा चम्मच से भी कम, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, क्योंकि हरा, हरी मिर्च तो हम डाले हैं पेस्ट में तो तीखा हो जाएगा। बस कलर के लिए कश्मीरी मिर्च डालेंगे, ये तीखा नहीं होता है। अब जो सरसों का पेस्ट हम तैयार किए थे इसमें डाल देना है। इसके बाद इसे अच्छे से भूनना है। सरसों के मसाले को अच्छे से भूनना बहुत ज़रूरी है। देखिए इसे धीमी आंच में हम धीमे धीमे भूंजेंगे तो सरसों हमारा अच्छे से भूनेगा। अगर सरसों नहीं भूनेगा तो सब्जी में कड़वा स्वाद आएगा। तो देखिए तेल छोड़ने लगा है मसाला। इसमें सूखे कुछ मसाले डाल देते हैं पाउडर। तो ज़्यादा कुछ हम यहाँ पर नहीं डाले, यहाँ पर हम डाले हैं सब्जी मसाला सिर्फ, और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे भी साथ में थोड़ा सा भून लेते हैं। देखिए मसाले से तेल छोड़ रहा है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक हम इतना ही डालेंगे जितना हमें ग्रेवी रखना है, क्योंकि हम पहले भी पकौड़ी बनाए हैं साग का तो उसमें नमक डाले हैं, इसलिए हम नमक अपना अंदाज से डालेंगे जितना हमें ग्रेवी रखना है। तो देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी देकर भी भून ले रहे हैं। मसाला चिपक रहा था तो कहीं जल ना जाए, इसलिए बीच में थोड़ा सा पानी डालना ज़रूरी है और मसाले को अच्छे से भूनना है। सब्जी का स्वाद तभी आता है दोस्तों जब आप मसाले को धीमे धीमे भूनिएगा पूरा, तब सब्जी सब्जी का स्वाद बहुत ही अच्छा निखर कर आता है। तो देखिए मसाला इस तरह से हम भून लिए हैं और इसमें पानी भी डाल दिए हैं। ग्रेवी हमें जितना रखना है उसके अनुसार पानी डाले हैं। अब इसमें एक उबाल आ गया है। अब ये सारी पकौड़ी जो हम तले थे इसमें डाल देंगे और इसे हम एक उबाल आने तक पकाएंगे। ज़्यादा सम इसे पकाना नहीं है क्योंकि ये पहले से ही पका हुआ है। सिर्फ ग्रेवी का स्वाद आ जाए पकौड़ी में, इतना ही हमें पकाना है। तो 10 मिनट पकाने के बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, वाह, क्या सब्जी बनकर तैयार हुई है इस साग की। पोई साग के कोफ्ते इसे बोल हमने नाम दिया है। आप इसे क्या नाम दीजिएगा कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा।